भारत में आने वाली सभी नौकरियों की जानकारी और उनकी तैयारी आपको इस चैनल के माध्यम से कराई जाएगी। इसके लिए आप गवर्नमेंट नौकरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल आइकन को दबाइए ताकि आपको जानकारी मिले सबसे पहले।
Hello friends, welcome to all. तो फ्रेंड्स आज है 3 सितंबर। तो आज हम 3 सितंबर के जितने भी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर होंगे वो सब इस वीडियो में कवर करेंगे। और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो वो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ले सकते हैं। हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर अपने टेलीग्राम एप्लीकेशन पर एट द रेट गवर्नमेंट नौकरी लिखकर सर्च करेंगे तब भी हमारा चैनल आ जाएगा और वहाँ से आप इसके पीडीएफ ले सकते हैं। और जैसा कि आप लोग जानते हैं, कल जब हमने 2 सितंबर के करंट अफेयर्स पढ़े थे तब लास्ट में दो क्वेश्चन आपको टेस्ट के लिए दिए गए थे। सबसे पहले हम वो डिस्कस करेंगे, उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे 3 सितंबर के करंट अफेयर्स, जिसमें से सबसे पहला क्वेश्चन था आपका, फॉर्च्यून सूची में किसे पहले स्थान पर रखा गया है? और आपको बताना था इन चारों ऑप्शन में से वो कौन सी टेलीकॉम कंपनी है जिसे फॉर्च्यून सूची में सबसे टॉप रैंक मिला है। तो उस कंपनी का नाम है रिलायंस जियो। इस क्वेश्चन का राइट आंसर था डी ऑप्शन। और दूसरा क्वेश्चन था जो कि आपके टेस्ट के लिए था, विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस 21 अगस्त को मनाया जाता है, हर साल 21 अगस्त को मनाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर था बी ऑप्शन। और इन दोनों क्वेश्चंस के आंसर सभी स्टूडेंट ने सही दिए थे। और अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं 3 सितंबर के करंट अफेयर्स। और वीडियो पूरा देखिएगा क्योंकि आज भी लास्ट में दो क्वेश्चन आपको टेस्ट के लिए दिए जाएंगे जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना होगा। आज का सबसे पहला क्वेश्चन है, किस कंपनी ने कॉल फॉर कोड अभियान शुरू किया है? तो उस कंपनी का नाम है आईबीएम। आईबीएम कंपनी ने कॉल फॉर कोड अभियान शुरू किया है और इस अभियान का जो मुख्य उद्देश्य है वो स्टार्टअप और शिक्षाविदों और डेवलपर्स को इकट्ठा करके प्राकृतिक आपदा प्रबंधन के लिए समाधान ढूंढना है। कॉल फॉर कोड अभियान का मुख्य उद्देश्य यही है। और इस अभियान के द्वारा आपदाओं को रोकने के लिए और उनसे उभरने के लिए समाधान ढूंढे जाएंगे। और इस अभियान के द्वारा आईबीएम और डेविड क्लार्क कोज और भी कई संस्थाएं वो संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार और अमेरिकन रेड क्रॉस के साथ मिलकर काम करेंगी। अब इसके बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट बातें आईबीएम के बारे में जान लेते हैं। देखिए, आईबीएम विश्व की सबसे जो बड़ी IT कंपनी होती है उनमें से एक है ये, और इसका पूरा नाम होता है इंटरनेशनल बिजनेस मशीन्स। और इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यूयॉर्क में है, यूएस के अंदर न्यूयॉर्क में। और इसकी जो स्थापना है वो 16 जून 1911 में हुई थी। और इसके जो फाउंडर हैं उनका नाम भी आपको पता होना चाहिए, उनका नाम है चार्ल्स रेनलेट फ्लिंट। और आईबीएम कंपनी के जो सीईओ और प्रेसिडेंट और चेयर वुमेन हैं उनका नाम है गिन्नी रोमती। तो इतनी इंपॉर्टेंट बातें आपको पता होनी चाहिए इस करंट अफेयर के बारे में। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने मील बांचे कार्यक्रम का आयोजन किया है? तो उस राज्य का नाम है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश के राज्य सरकार ने मील बांचे कार्यक्रम का आयोजन किया है। और ये जो कार्यक्रम है वो स्कूलों और समाज के बीच में एक इंटरेक्टिव कार्यक्रम है। और इस कार्यक्रम का जो मुख्य उद्देश्य है वो भाषा कौशल में सुधार और स्कूलों में बच्चों को टेक्स्ट बुक के अलावा और भी अन्य पुस्तक पढ़ाई जाए इसके रिलेटेड और, और बच्चों के विकास से रिलेटेड है ये कार्यक्रम। और ये जो कार्यक्रम है वो सरकारी स्कूल में शिक्षा से अलावा एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ हैं उनको भी बढ़ावा देने के लिए उपयोग किया जाएगा मील बाचे कार्यक्रम। अब इसके बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट बातें मध्य प्रदेश के बारे में जान लेते हैं। मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल और मध्य प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर हैं उनका नाम है शिवराज सिंह चौहान। और मध्य प्रदेश के जो प्रेजेंट में गवर्नर हैं उनका नाम है आनंदीबेन पटेल। और उसके बाद आपको पता होना चाहिए कि मध्य प्रदेश के अंदर लोकसभा और राज्यसभा के सदस्यों की संख्या कितनी है। तो मध्य प्रदेश के अंदर लोकसभा के सदस्यों की संख्या 29 है और राज्यसभा के सदस्यों की संख्या 11 है। तो इतनी इंपॉर्टेंट बातें आपको पता होनी चाहिए मध्य प्रदेश के बारे में और इस करंट अफेयर के बारे में बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। अगला क्वेश्चन है, सुप्रीम कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में किसे नियुक्त किया जाएगा? तो सुप्रीम कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश के रूप में संजन गोगोई को नियुक्त किया जाएगा और इन्हें 3 सितंबर 2018 को नियुक्त किया जाएगा सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के रूप में, यानी कि आज के दिन ही। और इससे पहले यानी कि संजन गोगोई आज नियुक्त होंगे, उनसे पहले जो थे सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश वो थे दीपक मिश्रा, जो कि 2 सितंबर को रिटायर हो चुके हैं। अब इनकी जगह लेंगे संजन गोगोई। और ऐसा माना जा रहा है कि जस्टिस संजन गोगोई अगले साल 17 नवंबर तक मुख्य न्यायाधीश रहेंगे सुप्रीम कोर्ट के। अब यहाँ पर नाम आया है सुप्रीम कोर्ट का, तो सुप्रीम कोर्ट के बारे में भी कुछ इंपॉर्टेंट बातें आपको पता होनी चाहिए। सुप्रीम कोर्ट का स्टैब्लिशमेंट आपको पता होनी चाहिए कब हुआ था। तो सुप्रीम कोर्ट का स्टैब्लिशमेंट 26 जनवरी 1950 में हुआ था। और सुप्रीम कोर्ट के जो मुख्य न्यायाधीश हैं उनका नाम तो आपको पता ही लग गया। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में सऊदी अरब में प्रदर्शित होने वाली पहली भारतीय बॉलीवुड फिल्म कौन सी बन गई है? हाल ही में सऊदी अरब में प्रदर्शित होने वाली पहली भारतीय बॉलीवुड मूवी है गोल्ड। गोल्ड जो कि 15 अगस्त को रिलीज हुई थी इंडिया में। और इस मूवी के एक्टर हैं अक्षय कुमार। और गोल्ड मूवी के जो डायरेक्टर हैं उनका नाम भी आपको पता होना चाहिए, तो उनका नाम है रीमा कगती। और गोल्ड मूवी के जो प्रोड्यूसर हैं उनका नाम है फरहान अख्तर और रितेश सिधवानी। अब इसके बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट बातें सऊदी अरब के बारे में जान लेते हैं। सऊदी अरब की कैपिटल है रियाद और सऊदी अरब की करेंसी है सऊदी रियाल। और सऊदी अरब की ऑफिशियल लैंग्वेज है अरेबिक। और सऊदी अरब के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनका नाम है सलमान बिन अब्दुल्ला अजीज अल सऊद। तो इतनी इंपॉर्टेंट बातें आपको पता होनी चाहिए इस करंट अफेयर के बारे में, और साथ ही में सऊदी अरब के बारे में भी पता होना चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है, पहली बार भारत के किस शहर में तेरह में से चार जिले में महिला डीसीपी पद पर होंगी? तो ऐसा पहली बार दिल्ली में हो रहा है, जहां तेरह जिलों में से चार जिलों में महिला डीसीपी पद पर होंगी। और पश्चिमी दिल्ली की जो डीसीपी हैं वो मोनिका भारद्वाज को बनाया गया है। और नॉर्थ वेस्ट की जो डीसीपी हैं उनका नाम है असलम खान। और इसी के साथ साथ मेघना यादव को शहादरा और नूपुर प्रसाद को नॉर्थ जिले की डीसीपी बनाया गया है। अब इसके बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट बातें इन चारों डीसीपीज के बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले देखिए, जो मोनिका भारद्वाज हैं वो दो हज़ार नौ बैच की अफसर हैं और ये हरियाणा के रोहतक की रहने वाली हैं। अब इसके बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट बातें असलम खान के बारे में जान लेते हैं। असलम खान भी दो हज़ार नौ बैच की अफसर हैं और ये राजस्थान की रहने वाली हैं। और ऐसा माना जाता है कि ये बहुत ही बहादुर अफसर हैं और भ्रष्टाचार के तो बिल्कुल खिलाफ रहती हैं। अब इसके बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट बातें मेघना यादव के बारे में जान लेते हैं। जो मेघना यादव है वो दिल्ली से ही हैं और ये दो हज़ार सात के बैच की अफसर हैं। और उसके बाद लास्ट में देखिए नूपुर प्रसाद के बारे में। जो नूपुर प्रसाद जी हैं वो बिहार की रहने वाली हैं और ये भी दो हज़ार सात बैच की अफसर हैं और इन्होंने जे एन यू से पढ़ाई की है। तो इतनी इंपॉर्टेंट बातें आपको पता होनी चाहिए इन चारों डीसीपीज के बारे में। अब इसके बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट बातें दिल्ली के बारे में जान लेते हैं। जैसे दिल्ली के चीफ मिनिस्टर का नाम है अरविंद केजरीवाल और दिल्ली के जो डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं उनका नाम है मनीष सिसोदिया। तो इतनी इंपॉर्टेंट बातें आपको पता होनी चाहिए दिल्ली के बारे में। हमारा आज का अगला करंट अफेयर है सिंगफन वन्य जीव अभ्यारण्य, जिसे हाल ही में हाथी रिजर्व घोषित किया गया है, किस राज्य में स्थित है, आपको ये बताना है। तो सिंगफन वन्य जीव अभ्यारण्य जिसे हाल ही में हाथी रिजर्व घोषित कर दिया गया है वो नागालैंड में स्थित है। और जब इसे हाथी रिजर्व घोषित कर दिया गया है तो अब ये देश का तीसवां हाथी रिजर्व बन चुका है। और माना जा रहा है कि ऐसा करने के बाद देश में हाथी संरक्षण को बढ़ावा मिलेगा। और ये जो सिंगफन हाथी रिजर्व है वो नागालैंड के सोम जिले में स्थित है। अब इसके बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट बातें नागालैंड के बारे में जान लेते हैं। नागालैंड की कैपिटल है कोहिमा और नागालैंड की लार्जेस्ट सिटी है दीमापुर। और नागालैंड के जो गवर्नर हैं उनका नाम है पद्मनाभा आचार्य। और नागालैंड के जो चीफ मिनिस्टर हैं उनका नाम है निफ्यू रियो। नागालैंड के अंदर लोकसभा और राज्यसभा के सदस्यों की संख्या कितनी है? तो नागालैंड के अंदर राज्यसभा के सदस्यों की संख्या भी एक है और लोकसभा के सदस्यों की संख्या भी एक है। और उसके बाद देखिए नागालैंड का फॉर्मेशन कब हुआ था, तो नागालैंड का फॉर्मेशन फर्स्ट दिसंबर 1963 में हुआ था। अगला क्वेश्चन है, अमित पंघाल ने एशियाई खेल 2018 में स्वर्ण पदक जीता है और आपको बताना है कि वो किस खेल से संबंधित हैं। तो अमित पंघाल जिन्होंने एशियाई खेल 2018 के 18वें संस्करण में स्वर्ण पदक जीता है और ये बॉक्सिंग से संबंधित है, यानी कि मुक्केबाजी से। और इन्होंने पुरुषों की लाइट फ्लाई के 49 किलोग्राम में स्वर्ण पदक जीता है। और इन्होंने 2016 के जो ओलंपिक चैंपियन थे और विश्व चैंपियनशिप में जिन्होंने रजत पदक जीता था, उज्बेकिस्तान के खिलाड़ी, उनका नाम है दुस्मेटोव, उनको 3-2 से हराया है। और अमित पंघाल ने इस साल की शुरुआत में जो राष्ट्रीय मंडल खेल 2018 हुए थे उसमें भी रजत पदक जीता था। अब इसके बाद हमें कुछ इंपॉर्टेंट बातें एशियाई खेलों के बारे में पता होनी चाहिए। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि एशियाई खेलों को एशियाड के नाम से भी जाना जाता है और ये 4 साल बाद आयोजित किए जाते हैं और इस खेल में एशिया के अंदर जितने भी देश हैं वो शामिल होते हैं। और पहली बार एशियाई खेलों का आयोजन भारत के अंदर हुआ था दिल्ली में 1951 में, और दूसरी बार भारत में 1982 में एशियाई खेलों का आयोजन हुआ था। और इस बार जो एशियाई खेल 2018 का 18वां संस्करण हो रहा है उसकी जो मेजबानी है वो इंडोनेशिया के दो शहर प्लैंगबेन और जकार्ता कर रहे हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, स्मार्ट इंडिया हैकेथॉन के तीसरे संस्करण की शुरुआत किसने की है? तो स्मार्ट इंडिया हैकेथॉन की जो शुरुआत है वो हमारे केंद्रीय मंत्री प्रकाश जावड़ेकर द्वारा की गई है। और ये जो स्मार्ट इंडिया हैकेथॉन 2019 है उसमें देश भर में लाखों की संख्या में जो छात्र हैं वो भाग लेंगे। और इस हैकेथॉन में छात्रों को सार्वजनिक क्षेत्र तथा केंद्रीय मंत्रालय की समस्याओं का समाधान ढूंढने के मौके मिलेंगे। और इस बार जो स्मार्ट इंडिया हैकेथॉन का तीसरा संस्करण हो रहा है उसमें पहली बार निजी क्षेत्र तथा गैर सरकारी संगठनों की समस्याएं भी शामिल की जाएंगी। और स्मार्ट इंडिया हैकेथॉन 2019 में आईआईटी, आईआईएससी, एनआईटी और एआईसीटीई और यूजीसी मान्यता प्राप्त संस्थाएं भाग लेंगी। अब इसके बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट बातें स्मार्ट इंडिया हैकेथॉन 2019 जो शुरू किया गया उसके क्या-क्या लाभ होंगे वो जान लेते हैं। इससे छात्रों को क्या लाभ होगा कि उन्हें राष्ट्रीय स्तर पर अपने संगठन को प्रस्तुत करने का मौका मिलेगा और इससे छात्रों को बड़ी तकनीकी कंपनीज में रोजगार के अवसर मिलेंगे और युवाओं को अपने जो उनके मॉडर्न विचार हैं उन्हें साझा करने का अवसर भी मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम्स और किसने बायोमेडिकल रिसर्च पार्क की स्थापना करने के लिए समझौता किया है? अब देखिए यहाँ पर आपको पता होना चाहिए, सबसे पहले तो एम्स का पूरा नाम क्या है। एम्स की फुल फॉर्म है All India Institute of Medical Science. और एम्स और आईआईटी दिल्ली ने बायोमेडिकल रिसर्च पार्क की स्थापना करने के लिए समझौता किया है। आईआईटी का पूरा नाम है इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी। और इस समझौते के मुताबिक स्वास्थ्य देखभाल के लिए इंटरडिसिप्लिनरी रिसर्च शुरू किया जाएगा। अब इसके बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट बातें एम्स के बारे में जान लेते हैं और आईआईटी दिल्ली के बारे में भी जान लेते हैं। सबसे पहले देखिए एम्स का आपको पूरा नाम बता दिया गया है All India Institute of Medical Science, और इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यू दिल्ली में है और इसकी स्थापना 1956 में हुई थी। अब इसके बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट बातें आईआईटी दिल्ली के बारे में जान लेते हैं। देखिए आईआईटी दिल्ली का जो स्टैब्लिशमेंट है वो 1961 में हुआ था और इसके जो चेयरपर्सन है उन, उनका नाम है कुमार मंगलम बिरला और आईआईटी दिल्ली के जो डायरेक्टर हैं उनका नाम है वी राम गोपाल राव। नेक्स्ट क्वेश्चन है आज का, भारत ने नौकायन स्पर्धा में कितने मेडल जीते हैं? तो भारत ने एशियाई खेल 2018 के 18वें संस्करण में 31 अगस्त 2018 तक कुल 3 मेडल जीते हैं और 49th नौकायन स्पर्धा में वर्षा गौतम और श्वेता शेरविगन की जोड़ी ने महिलाओं की श्रेणी में रजत पदक जीता है। और एशियाई खेल 2018 में ही वरुण ठक्कर और गणपति चेंगप्पा ने पुरुषों की श्रेणी में कांस्य पदक जीता है। और इसी के साथ साथ जो तीसरा मेडल है वो हर्षिता तोमर ने जीता है कांस्य पदक। और एशियाई खेलों के बारे में आपको पता होना चाहिए, तो एशियाई खेलों के बारे में इससे पहले आपको बता ही दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरुणाचल प्रदेश विधानसभा ने हाल ही में कितने नए जिलों के निर्माण के लिए विधेयक पारित किया है? तो अरुणाचल प्रदेश विधानसभा ने अरुणाचल प्रदेश जिला पुनर्गठन बिल 2018 पारित किया है और इन्होंने कुल 3 नए जिलों के निर्माण के लिए ये विधेयक पारित किया है। और इन 3 जिलों के नाम होंगे पक्के केशांग, लेपा राधा और शी योमी। और इससे पहले जो अरुणाचल प्रदेश में जिलों की संख्या थी वो 22 थी और अब इन 3 जिलों के निर्माण के बाद अरुणाचल प्रदेश में जो जिलों की संख्या है वो 25 हो जाएगी। अब ये जो 3 जिले हैं जिनका नाम है पक्के केशांग जिला और लेपा राधा जिला और शी योमी जिला, इनके बारे में भी कुछ इंपॉर्टेंट बातें जान लेते हैं। सबसे पहले देखते हैं पक्के केशंग जिले के बारे में। इस जो जिले का निर्माण है वो पूर्वी कामेंग जिले को काट कर किया जाएगा और इस जिले का जो मुख्यालय है वो लेम्मी में होगा। उसके बाद देखिए लेपा राधा जिला के बारे में, और इस जिले का जो निर्माण है वो लोअर सियांग जिले को विभाजित करके किया जाएगा और इसका जो मुख्यालय है वो बसर में होगा। इसके बाद लास्ट में देखते हैं शी योमी जिले के बारे में। इस जिले का जो निर्माण है वो पश्चिम शियांग जिले को विभाजित करके किया जाएगा और इसका जो मुख्यालय है वो तातो में होगा। अब इसके बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट बातें देखते हैं अरुणाचल प्रदेश के बारे में। अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल है ईटानगर और अरुणाचल प्रदेश के जो चीफ मिनिस्टर हैं उनका नाम है पेमा खांडू और अरुणाचल प्रदेश के जो गवर्नर हैं उनका नाम है डॉक्टर बी डी मिश्रा। और अरुणाचल प्रदेश का जो स्टैब्लिशमेंट है वो 20 फरवरी 1987 में हुआ था। अरुणाचल प्रदेश के अंदर राज्यसभा के सदस्यों की संख्या एक है और लोकसभा के सदस्यों की संख्या दो है। तो इतनी इंपॉर्टेंट बातें थी, आपको पता होनी चाहिए अरुणाचल प्रदेश के बारे में। आज का हमारा अगला क्वेश्चन है, रेल मंत्रालय ने रेलवे वर्कशॉप में प्राकृतिक गैसों के उपयोग को बढ़ाने के लिए किसके साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो रेल मंत्रालय ने रेलवे वर्कशॉप में प्राकृतिक गैसों के उपयोग को बढ़ावा देने के लिए गेल के साथ समझौता ज्ञापनों पर हस्ताक्षर किए हैं। देखिए, गेल की फुल फॉर्म है gas authority of India limited. और उसके बाद गेल का हेडक्वार्टर आपको पता होना चाहिए, तो गेल का हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। और गेल की जो स्थापना है वो 1984 में हुई थी, अगस्त 1984 में। और इसके जो सीईओ हैं उनका नाम है श्री बी सी त्रिपाठी। अब इसके बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट बातें रेल मंत्रालय के बारे में जान लेते हैं। रेल मंत्रालय यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे, इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यू दिल्ली में है और इसकी स्थापना 16 अप्रैल 1853 में हुई थी। और हमारे जो केंद्रीय रेल मंत्री हैं उनका नाम आपको पता होना चाहिए, तो हमारे जो केंद्रीय रेल मंत्री हैं उनका नाम है पीयूष गोयल। सो फ्रेंड्स, इतनी इंपॉर्टेंट बातें आपको पता होनी चाहिए इस करंट अफेयर के बारे में। और आज का ये हमारा आखिरी करंट अफेयर था। अब इसके बाद हम दो क्वेश्चन देखेंगे जो कि आपके टेस्ट के लिए होंगे, जैसा कि आपको स्टार्टिंग में बताया गया था। सबसे पहला क्वेश्चन है, एचआरडी मंत्रालय ने किस रैंकिंग को आरंभ किए जाने की घोषणा की है? तो इन चारों ऑप्शन में बताना है आपको उस रैंकिंग का नाम जिसे आरंभ करने की घोषणा एचआरडी मंत्रालय ने की है। और एचआरडी का पूरा नाम क्या है ये भी आपको बताना है, इसकी फुल फॉर्म क्या है ये भी बतानी है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस सोशल मीडिया साइट ने नया टूल लॉन्च किया है? तो इन चारों ऑप्शन में से उस सोशल मीडिया साइट का नाम बताना है और उन्होंने कौन सा टूल लॉन्च किया है वो भी आपको बताना है। तो इन दोनों क्वेश्चंस के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगता है तो आपके जितने भी फ्रेंड्स हैं उनके साथ ज़रूर इसे शेयर कीजिएगा ताकि उनको भी मदद मिल सके। और हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में फोर सितंबर के करंट अफेयर्स के साथ। तब तक जुड़े रहिए हमारे साथ। Thank you.